देखिए 2.5 क्या कह रहा है, क्वेश्चन को हम ध्यान से पढ़ते हैं, आप भी ध्यान से पढ़िए। कह रहा है कि अब पैरेलल प्लेट कैपेसिटर ही है ना, a parallel plate capacitor with air between the plates has a capacitance of 8 picofarad. What will be the capacitance if the distance between the plates be reduced by half and the space between the between them is filled with a substance of dielectric constant K is equal to 6? देखिए यहाँ दो केसेस दिए हैं। पहला केस दिया है कि भाई अगर एयर कैपेसिटर है वो कंडीशन दी है, और दूसरा केस दिया गया है कि अगर हम जो कैपेसिटर है उसके प्लेट के बीच की जो दूरी है वो रिड्यूस करके आधी कर दें और उसमें एक डायलेक्ट्रिक भर दें जिसका के दिया गया है, तो उसकी Capacitance पे क्या फर्क पड़ेगा, कितना हो जाएगा। देखो फर्स्ट केस जो दिया यहाँ पर है, अगर हम बात करें पहले गिवन देख लेते हैं, फर्स्ट केस लिख देते हैं। फर्स्ट केस जो दिया गया है वो है एयर कैपेसिटर, एयर कैपेसिटर, और उसका जो Capacitance है, Capacitance को हम सीज करते हैं और उसकी वैल्यू दी हुई है आपकी 8 पिकोफैरेड। हम पिकोफैरेड को फिलहाल चेंज कर लेते हैं, जरूरत है नहीं हमको, into ten to power minus twelve farad, ठीक है। अच्छा, अब सिंपल सी बात है कि Capacitance की जो स्मॉल डी है वो डी है हो गया, ठीक है। अब बताइए Capacitance ऑफ कैपेसिटर का फार्मूला क्या होता है एयर कैपेसिटर का, epsilon naught A by D, और इसकी जो वैल्यू दी है epsilon naught A by D की, दैट इज गिवन 8, इसको इक्वेशन नंबर 1 डाल देते हैं। सेकेंड केस ये कह रहे हैं कि जो डिस्टेंस बिटवीन द कैपेसिटर है, plates, distance between the plates, distance between the plates, हम फिलहाल उसको डी वन मान लेते हैं। वो कह रहे हैं पहले का आधा हो गया है, और कहते हैं एक डायलेक्ट्रिक भी भर दिया हमने के की वैल्यू हो गई 6। ये डायलेक्ट्रिक क्या करता है, डायलेक्ट्रिक चार्ज को होल्ड करने में जो है सहायता करता है, ठीक है। वो कैसे करता हो अभी हम वहां पर जाने की जरूरत नहीं है। जैसे होता नहीं कहीं खाना आप खाने जाइए और कहीं रिश्तेदारी में गए नानी वानी कि हाँ नानी का आओ खा लो बेटा, आओ खा लो बेटा, ठीक है, बेटा तो खा नहीं पा रहे हैं लेकिन इतनी अच्छी चीज़ खाने को पड़ी लग रहा खा ही ले, तो अब हम हाजमोला खा लेते हैं। तो हाजमोला क्या करता है, डाइजेशन को बढ़ा देता है, हमारे पेट में ज़्यादा जगह क्रिएट कर देता है, करता नहीं मतलब ऐसा मन होता है, वही का काम इस के का होता है। तो आपका जो न्यू Capacitance होगा, न्यू Capacitance आपसे पूछ रहा है, न्यू Capacitance हम सी वन मान लेते हैं, तो इसमें सी वन का फार्मूला क्या होगा, ये के एप्सिलॉन नॉट ए और डी हो जाएगा डी वन, नहीं, अब, अब जो हमने माना वो लिखेंगे ना। अब देखिए, अब चूँकि एरिया प्लेट पे कोई फर्क नहीं पड़ा हुआ है, अगर हमसे वो भी कह देते कि एरिया इतनी हो गई तो फिर उसके बारे में हम बात करते। तो देखिए के तो बाद में बात करेंगे, एप्सिलॉन नॉट वही है, ए वही है, डी वन क्या हो गया, डी बाई टू हो गया ना। तो अगर टू को ऊपर ले गए, two K into epsilon naught A by D, जरा इसको पकड़ने की कोशिश करो, what is this, this is C, ये सी है ना, तो यानी कि ये आप, आपका आ गया टू के सी, और टू के की वैल्यू छः है और सी की वैल्यू है आपकी आठ ही लिख दो, तो कितना आएगा, छः दूनी बारह, बारह अट्ठे छियानवे, ninety six picofarad, ninety six picofarad. यानी कि अगर Capacitance के प्लेट की बीच की दूरी आधी कर देते हो, एक तो आधी कर देते हो तभी भी उसकी कैपेसिटी बढ़ जाएगी, सिंपल सी बात है, ठीक है। और अगर डायलेक्ट्रिक भर देते हो तो जितने, जितना के होता है उतने टाइम्स उसकी कैपेसिटी बढ़ जा, बढ़ जाती है, ठीक है। तो दिस इज 2.5, ठीक।